हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल विजय एकेडमी पर। जैसा कि आप जानते हैं, अगर आप विजय एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर जाएँगे तो वहाँ पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी डाउट्स का खात्मा। उस प्लेलिस्ट के अंदर मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं वो मुझे अपना डाउट शेयर करते हैं, उसके बाद मैं उनका सोल्यूशन प्रोवाइड करता हूँ। तो चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। ये भी हमारे एक व्यूअर ने भेजा है, find angle theta so that total internal reflection occurs at interface AB. तो आप यहाँ पर देख रहे हैं AB इंटरफेस पर क्या हो रहा है, total internal reflection. That means यहाँ पर ये एंगल जो है आपका अल्फा है और ये एंगल आपका कितना हो गया 90 degree. This is the condition for total internal reflection. यहाँ पर कोसेंट्रिक जो है सिलेंड्रिकल दिया हुआ है, सिलेंडर दिए हुए हैं, एक इनर सिलेंडर है एक आउटर सिलेंडर है, आप देख रहे हैं। तो एक यहाँ पर भी देखिए एक रिफ्लेक्शन यहाँ हो रहा है, ये जो है आपकी इंसिडेंट रे और ये आपकी रिफ्रैक्टेड रे। देन ये छोटे वाले सिलेंडर से जो इनर सिलेंडर है उससे आउटर सिलेंडर में जब जाएगी रे तो बेसिकली वो जो रिफ्लेक्ट हो रही है वो at the angle of 90 degree हो रही है। ठीक है, तो इसको क्या बोला जाएगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो यहाँ पर हम किसका इस्तेमाल करेंगे, स्नेल्स लॉ का। तो पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं, मान लो ये वाला जो पॉइंट है आपका, इसको मैं कोई नाम दे देता हूँ, मान लो एक्स, ये पॉइंट एक्स है और ये पॉइंट आपका वाई है। ठीक है, तो हम स्नेल्स लॉ लगाएँगे पहले। स्नेल्स लॉ आपको पता ही है किस तरह से यूज करते हैं Snell's law. Snell's law at X, हमें क्या निकालना है, angle theta. तो एट एक्स पर मैंने स्नेल्स लॉ लगाया। स्नेल्स लॉ लगाने के लिए हम क्या करते हैं, इस मीडियम का refractive index that means six into इसी मीडियम के अंदर ये जो परपेंडिकुलर है इसके साथ जो इंसिडेंट रे है उसने कितना एंगल बनाया, theta, तो हम इसका साइन theta लेंगे। That will be equal to, अब ये जो रे है रिफ्लेक्ट हो रही है दूसरे मीडियम में, ये वाले मीडियम में, तो यहाँ पर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, फोर, और यहाँ पर ये जो एंगल है theta डैश, ये एंगल कितना है theta डैश, इसका साइन theta डैश ले लेंगे, साइन theta डैश। क्लियर है। तो हमें यहाँ पर साइन theta निकालना है, तो साइन theta कितना हो गया फोर बाई सिक्स, और ये हो गया आपका साइन theta डैश। तो टू टू ज़ा फोर और ये आ गया three, that means two by three sine theta dash. अब मुझे अगर किसी तरह से साइन theta डैश मिल जाए तो मेरा काम आसान हो जाएगा। अब साइन theta डैश निकालने के लिए आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये जो है एक्स वाई और मान लो इस पॉइंट को मैं नाम देता हूं जेड, तो एक्स वाई जेड ये क्या बना रहे हैं, एक राइट एंगल ट्राइंगल। ये क्या बना रहे हैं, एक राइट एंगल ट्राइंगल। तो मैं यहाँ पर स्नेल्स लॉ लगाऊँगा एट वाई। अब मैं स्नेल्स लॉ लगाता हूं, Snell's law एट वाई वाई पर लगाएँगे तो देखो ये एंगल है अल्फा और ये कौन से मीडियम में है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है फोर तो four into sine alpha that will be equal to अब ये जो रे है इस मीडियम में गई that means जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है थ्री तो यहाँ पर कितने एंगल बना रही है ये रे? 90 डिग्री इस परपेंडिकुलर वाली लाइन से, ये ध्यान रखना है। तो ये आ गया थ्री इंटू साइन नाइनटी ठीक है जी तो साइन 90 की वैल्यू जो हो गई वन हो गई, आपको पता है। तो यहाँ से हमने निकाला sine alpha that is equal to three by four. अब साइन अल्फा क्या हो गया, ये three by four that means perpendicular upon hypotenuse. तो परपेंडिकुलर कितना है, अगर साइन अल्फा की बात करें तो आपका जो परपेंडिकुलर है वो ये है, this is perpendicular, that means ये थ्री हो गया और ये आपका हाइपोटेनियस हो गया, ये फोर हो गया। ठीक है जी, तो राइट एंगल ट्रायंगल बनना है तो वाई जेड कितना हो जाएगा, स्क्वायर रूट में सेवन करके देख लेंगे। कैसे करेंगे, देखो फोर का square that is equal to three का स्क्वायर प्लस वाई जेड का स्क्वायर, तो sixteen minus nine that is equal to Y Z का स्क्वायर, तो वाई जेड की वैल्यू कितनी आ गई जी, स्क्वायर रूट में सेवन, तो हमने रूट सेवन लिख लिया। ठीक, अब हमें क्या निकालना है, साइन थीटा डैश। तो साइन थीटा डैश कितना हो गया जी, sine theta dash, sine theta dash के लिए रूट सेवन जो है परपेंडिकुलर की तरह काम करेगा, तो रूट सेवन अपॉन में हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस कितना है फोर, ठीक है, तो साइन थीटा डैश हमें मिल गया। अब इस साइन थीटा डैश की वैल्यू यहाँ पर रखेंगे तो हमारे पास साइन थीटा क्या था, sine theta is equal to two by three, तो साइन थीटा डैश की जगह क्या वैल्यू आ जाएगी, रूट सेवन अपॉन में फोर। ठीक है जी, तो टू टू जा four, that is equal to root seven upon में सिक्स। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अगर हम यहाँ पर इसको इस तरह से निकालें, sine inverse root seven upon में सिक्स इज द आंसर. तो उम्मीद करता हूं आपको इस क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हुआ। अगर आपको फिजिक्स के अंदर कोई भी डाउट है तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, टेलीग्राम पर ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहां भी आप अपना डाउट शेयर कर सकते हैं, तो वहां से उस डाउट का मैं सॉल्यूशन क्रिएट कर दूंगा और अपलोड कर दूंगा। तो चलिए मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट डाउट में।